केंद्रीय मंत्री Ravneet Singh Bittu ने कुछ वक्त पहले ही कांग्रेस नेता rahulgandhi को देश का नंबर वन आतंकवादी कहा, जिसके बाद देश भर की सियासत में तूफान आया और वो तूफान अभी भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश भर में अलग-अलग जगह रवनीत सिंह के पुतले फूके गए, कांग्रेस नेताओं ने इसका खूब विरोध किया। इन सभी के दौरान कांग्रेस विधायक वेदमा भोजू ने कहा था कि जो शख्स बिट्टू का सिर काट कर लाएगा मैं अपनी जमीन उसे सौंप दूंगा। अब इस पर Ravneet Singh Bittu ने जवाब दिया है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल वेदमा ने कांग्रेस नेता rahulgandhi पर मंत्री के बयान के खिलाफ प्रदर्शन किया था और इस दौरान मीडिया से बात करते हुए वो बोले थे, Ravneet Singh Bittu को अपनी टिप्पणी वापस लेनी चाहिए, अगर वो इसे वापस नहीं लेते हैं तो मैं भी खानपुर विधायक के तौर पर घोषणा कर रहा हूं। मैं अपने पिता द्वारा अर्जित एक एकड़ और अड़तीस गुट जमीन उस व्यक्ति को सौंप दूंगा जो उनका सर काट कर लाएगा। ये हमारी संपत्ति है, मैं अपनी और अपने पिता की संपत्ति देने की घोषणा कर रहा हूं। अब बिट्टू ने एक्स पर इसका जवाब दिया और लिखा, उन्नीस सौ चौरासी से दो हज़ार चौबीस तक कांग्रेस नहीं बदली है, वे तब भी सिखों का खून चाहते थे और आज भी यही चाहते हैं। खड़गे जी की मोहब्बत की दुकान। मेरा मानना है कि हिंसा को कभी भी बढ़ावा नहीं देना चाहिए। खड़गे जी, क्या आप अपने पत्र लेखन कौशल का प्रदर्शन करेंगे और इस कांग्रेस विधायक के हिंसा के समर्थन की निंदा करेंगे, या फिर कांग्रेस अध्यक्ष सिर्फ rahulgandhi को खुश करने के लिए लिखते हैं? तो वही बीजेपी तेलंगाना ने एक्स पर लिखा, खानपुर के कांग्रेस विधायक वेदमा ने घोषणा की है कि जो भी केंद्रीय मंत्री Ravneet Singh Bittu का सिर काटेगा उसे वो एक पॉइंट अड़तीस एकड़ जमीन देंगे। तेलंगाना में rahulgandhi की तथाकथित मोहब्बत की दुकान में इस तरह की खतरनाक और आपराधिक उकसाव वाली बातें आम होती जा रही हैं। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।